नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kanha Ka Panna यूट्यूब मंच पर। 2024 का loksabha चुनाव नजदीक आ चुका है। 2024 के loksabha चुनावों को लेकर समाजवादी पार्टी ने अपने 16 उम्मीदवारों की लिस्ट घोषित कर दी है। वहीं पर भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवारों का ऐलान अभी नहीं किया है। ऐसा माना जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी 15 फरवरी तक अपनी पहली लिस्ट जारी कर सकती है। लेकिन दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं स्वामी प्रसाद मौर्य के बारे में, जो लगातार अपने विवादित बयानों के लिए सोशल मीडिया पर बने रहते हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य की बात करें तो स्वामी प्रसाद मौर्य खुद एमएलसी हैं और इस बार 2024 का loksabha चुनाव नहीं लड़ेंगे, बल्कि वो अपने बेटे और अपनी बेटी के लिए टिकट मांग रहे हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी sanghmitra maurya इस समय बदायूं से सांसद हैं। वो भाजपा के टिकट पर बदायूं से सांसद बनी है और उन्होंने समाजवादी पार्टी के धर्मेंद्र यादव को हराया था। लेकिन अब ये अटकलें लगाई जा रही हैं कि sanghmitra maurya का टिकट इस बार भाजपा काट सकती है। तो इसको लेकर कहीं ना कहीं ये भी हो सकता है कि अगर भाजपा sanghmitra maurya का टिकट काटती है तो sanghmitra maurya समाजवादी पार्टी में आ सकती हैं। लेकिन वही स्वामी प्रसाद मौर्य अपने बेटे के लिए भी टिकट मांग रहे हैं। लेकिन ये भी खबर निकल कर आ रही है कि स्वामी प्रसाद मौर्य अपने बेटे ashok maurya के लिए भी टिकट मांग रहे हैं। वो खुद loksabha लड़ना नहीं चाहते, लेकिन अपने बेटे या अपनी बेटी को loksabha लड़ाना चाहते हैं। ये बात तो तय है कि इस बार का loksabha चुनाव स्वामी प्रसाद मौर्य नहीं लड़ेंगे, बल्कि वो समाजवादी पार्टी की तरफ से स्टार प्रचारक बनाए जा सकते हैं। वो सिर्फ प्रचार करेंगे। स्वामी प्रसाद के बेटे की बात करें तो इनका नाम ashok maurya है और ये ऊंचाहार विधानसभा से चुनाव लड़ चुकी हैं। वहां से ये मामूली वोटों से हारे थे। इन्होंने यहां पर बहुजन समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ा था। तो अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि स्वामी प्रसाद मौर्य अब अपने बेटे के लिए समाजवादी पार्टी से टिकट मांग रहे हैं और वो कोई और सीट नहीं बल्कि आंवला की loksabha सीट मांग रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर मौर्य समाज के अधिक लोग रहते हैं।
अगर हम आंवला सीट की बात करें तो आंवला सीट का क्या जातीय समीकरण है, आइए हम आपको समझाते हैं। anwala loksabha seat के अगर जातीय समीकरण की बात करें तो यहाँ पर दो लाख के आसपास मौर्य समाज के वोटर हैं, तो वहीं दो लाख के आसपास यहाँ यादव समाज के वोटर हैं, तो वहीं छह लाख के आसपास मुस्लिम वोटर हैं। अगर इनको मिला दिया जाए तो दस लाख वोटर होती हैं। यानी कि अगर समाजवादी पार्टी आंवला सीट से किसी मौर्य बिरादरी के व्यक्ति को टिकट देती है तो वो यहाँ से आसानी से जीत जाएगा। यही वजह है कि स्वामी प्रसाद मौर्य इस सीट को अपने बेटे के लिए मांग रहे हैं, क्योंकि उनकी मौर्य समाज में मजबूत पकड़ मानी जाती है। वो मौर्य समाज के नेता हैं, इसलिए वो आंवला सीट को समाजवादी पार्टी से अपने बेटे के लिए मांग रहे हैं। लेकिन क्या समाजवादी पार्टी स्वामी प्रसाद मौर्य के बेटे ashok maurya को टिकट देगी या नहीं, ये तो वक्त बताएगा, क्योंकि राजनीति में कुछ भी हो सकता है। लेकिन इस बार एक और संशय बना हुआ है, क्योंकि स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी sanghmitra maurya भाजपा से सांसद हैं, तो ये खबरें भी चल रही हैं कि sanghmitra maurya का टिकट भाजपा इस बार काट सकती है। तो ऐसा भी हो सकता है कि अगर उधर से भाजपा संघमित्रा का टिकट काटती है तो संघमित्रा समाजवादी पार्टी में अपने पिताजी के साथ आ सकती हैं। अगर ऐसा होता है तो फिर कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी को टिकट देना पड़ेगा, और टिकट देना पड़ेगा तो समाजवादी पार्टी आंवला से ही कहीं ना कहीं किसी एक को इनमें से उतार सकती है, जहां स्वामी प्रसाद मौर्य के या तो बेटे हो सकते हैं या उनकी बेटी यहां से चुनाव लड़ सकती है। लेकिन राजनीति है और राजनीति में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि भाजपा sanghmitra maurya को टिकट भी दे सकती है, क्योंकि उन्होंने बदायूं से धर्मेंद्र यादव को हराया है। तो ये भी वजह है कि अगर भाजपा टिकट देती है तो तो sanghmitra maurya भाजपा में ही बनी रहेंगी, लेकिन अगर टिकट कटती है तो कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी की ओर वो जा सकती हैं, क्योंकि राजनीति में संभावनाएं होती हैं तो कुछ भी हो सकता है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। loksabha चुनाव 2024 को लेकर आप कौन सी loksabha का विश्लेषण जानना चाहते हैं, ये भी अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। मिलती है एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।